नमस्कार प्यारे बच्चों, आज की डिजिटल क्लास में आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी कक्षा आठ, द्वितीय सत्र का पाठ नंबर एक, पत्र एवं डायरी का अभ्यास। पिछले वीडियो में हमने दो पत्र सीखे थे, आज के वीडियो में तीसरा पत्र सीखेंगे। तीसरा पत्र है अपने स्कूल की किसी समस्या के बारे में प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए। प्रधानाचार्य यानी प्रिंसिपल। हमारी स्कूल में कोई समस्या हो तो उसके बारे में हमें अगर प्रिंसिपल को बताना है तो पत्र के माध्यम से कैसे बताएँगे, यही लिखना है। तो इसका नमूना मैंने लिखा है। कोई एक जो भी विषय हम पसंद करें समस्या के विषय में वही लिखना है। मैंने है वो कंप्यूटर की पुस्तकें पुस्तकालय में कम है, ऐसे विषय पर पत्र लिखा है। आप कोई और समस्या हो तो उस पर पत्र लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे श्रीमान प्रधानाचार्य, फिर जो स्कूल का नाम है वो सरदार विद्या मंदिर, फिर है शहर का नाम लिखेंगे वलसाड, और फिर लिखेंगे दिनांक। दिनांक है पंद्रह दस दो हजार बीस। फिर हम है विषय लिखेंगे कि हम है वो आचार्य को किस बारे में पत्र लिख रहे हैं। तो विषय है मेरा विद्यालय के पुस्तकालय में कंप्यूटर संबंधी पुस्तक न होना। तो कंप्यूटर संबंधी पुस्तक पुस्तकालय में नहीं है, इस विषय पर मैंने पत्र लिखा है। आप कोई और समस्या हो तो उस पर भी पत्र लिख सकते हैं। फिर लिखेंगे आदरणीय गुरुजी, सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में पुस्तकों की भरमार है। भरमार यानी कई सारी पुस्तकें हैं। एक एक लेखक की कई कई पुस्तकें हैं। इन पुस्तकों में कविता, कहानी और उपन्यास आदि रचनाएं हैं, परंतु कंप्यूटर से संबंधित पुस्तकें नहीं है। कंप्यूटर संबंधी पुस्तकें पढ़ने से बहुत प्रेरणा मिलती है। इससे इस संबंधी पुस्तकें पढ़ने से कंप्यूटर में सीखी बातें याद रह जाती है। पुस्तकालय में इनका अभाव खटकता है। खटकता है यानी हमें अभाव महसूस होता है। आशा है आप इस अभाव की पूर्ति पर ध्यान देंगे, यानी आप है वो पुस्तकालय में कंप्यूटर संबंधी पुस्तकें लाएँगे। फिर लिखेंगे हमारा नाम, आपकी आज्ञाकारी शिष्या आकाशी प्रजापति, कक्षा आठ क। यहाँ पर आप है वो आपका नाम लिखेंगे।
आगे का प्रश्न है, सोचिए और लिखिए। तो पहला है, अगर तुम्हें मोबाइल फोन पर अपने मित्र को एसएमएस द्वारा बधाई संदेश भेजना है तो क्या लिखोगे? तो इसके जवाब में हम एसएमएस में हमारे जो मित्र को बधाई संदेश यानी कॉन्ग्रेचुलेशन देना है, कोई स्पर्धा में प्रथम आया है या किसी विषय में उसका नंबर आया है तो उसके लिए हम है कॉन्ग्रेचुलेशन का एक छोटा सा मैसेज कैसे करेंगे वही हमें सीखना है। तो एक छोटा सा संदेश मैंने लिखा है, आप है वो आप भी इसी तरह एक छोटा सा संदेश कोई भी विषय पर लिख सकते हैं कि कोई भी विषय में या कहीं भी अपने मित्र का कोई नंबर आया हो तो उसको बधाई देने के लिए। जैसे मैंने लिखा है, मेरी प्यारी आशा, तुम्हें अपनी विद्यालय में सुलेखन स्पर्ध की स्पर्धा में प्रथम क्रमांक मिला है, इसकी ढेर सारी बधाइयाँ। अब तो पार्टी में ही मिलेंगे। अभिनंदन, तुम्हारी आकाशी। तो हम मैसेज में सबसे पहले मित्र को कहेंगे कि तुम्हारा जो नंबर आया है जिस भी विषय में, उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ और इसके लिए मैं ढेर सारी बधाइयाँ देता हूँ। फिर हम है वो उसके बारे में पार्टी मांगेंगे कि अभी तुम्हारा नंबर आ गया है तो तुम मुझे पार्टी देना और अभिनंदन भी भेजेंगे। ऐसा छोटा सा एसएमएस है, आप कोई भी विषय में अपने कोई भी मित्र को लिख सकते हैं। फिर दूसरा है, तुमने इस बार छुट्टियों में क्या क्या किया, यह अपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताना हो तो क्या लिखोगे। अभी है हम है वो ईमेल में क्या लिखते हैं वो हमें लिखना है। ईमेल है वो हम कंप्यूटर के माध्यम से भेजते हैं। ईमेल का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल। इलेक्ट्रॉनिक मेल यानी आप पत्र, मेल यानी पत्र और इलेक्ट्रॉनिक पत्र यानी हम यहाँ जो भी लिखते हैं वो तुरंत दूसरे कंप्यूटर में जो हम आईडी देते हैं वहां पे चला जाता है, उसकी सॉफ्ट कॉपी, उसे हम इलेक्ट्रॉनिक मेल कहते हैं। तो सबसे पहले ईमेल भेजने के लिए हमें ईमेल किसको भेजना है उसका आईडी हमें पक्का मालूम होना चाहिए। तो हम आईडी लिखेंगे, फिर पत्र में क्या लिखते हैं ये हम देखेंगे। हम है वो ईमेल खोलेंगे और उसमें कंपोज में जाएंगे और ईमेल में अपने मित्र का आईडी डालेंगे, फिर विषय में लिखेंगे जो मैंने लिखा है वो। तो सबसे पहले उसका पता लिखेंगे, प्रेम कुंज स्टेशन रोड अहमदाबाद, तीस फरवरी बीस दो हजार अठारह तारीख, जिस दिन हमने ये मेल भेजा है उसकी। फिर हम लिखेंगे प्रिय अंकुश, यहाँ पे आप अपने मित्र का नाम लिख सकते हैं। इस बार हमने छुट्टियों में अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था, इसलिए मुझे इस अवकाश का उचित ढंग से उपयोग करना था। तो यहाँ पर है वो लिख रहा है कि हमने छुट्टियां है वो हमारे ही शहर में बिताने का निर्णय किया था, इसलिए इस छुट्टियों का हमें है वो उचित उपयोग करना है। इसलिए वह क्या करता है, वो लिखता है या लिखती है। आप लड़की है तो लिखती है आएगा, लड़का है तो लिखता है। मैं नित्य प्रातःकाल व्यायामशाला जाता हूँ। व्यायामशाला यानी जिम में जाता हूँ कसरत करने के लिए, या जाता था। वहाँ तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था। दोपहर की का भोजन के दोपहर के भोजन के बाद कुछ समय टीवी देखता था। शाम को साइकिल पर बैठकर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था। वहीं से हमारी दुकान पर जाता था और आठ बजे पिताजी के साथ घर लौटता था। रात को बहन के साथ कैरम या चेस खेलता था। इस तरह छुट्टियों के दिन कब बीत गए इसका पता ही न चला। फिर लिखेंगे तुम्हारा मित्र या तुम्हारी मित्र ईशा। ईशा मेरे लिखा है ईशा न। यदि लड़का है तो तुम्हारा मित्र ईशान लिखना है, यदि लड़की है तो तुम्हारी मित्र लिखना है। आगे का प्रश्न है, दिए गए प्रशासकीय शब्दों के आधार पर वाक्य बनाए। प्रशासकीय यानी जो हम है वो सरकारी नौकरी करते हैं, वहां जिसका कोई पद हो उस पद का नाम जैसा होता है उस पद के नाम के हिसाब से हमें है वो वाक्य बनाना है। सरकार में जो किसी को कोई पद मिला हो, जैसे यहाँ है अधीक्षक, फिर है प्रभारी, फिर है आयकर, आयकर यानी टैक्स, फिर है प्रशासन यानी सरकार। तो इन चारों शब्दों से हमें एक एक वाक्य बनाना है। आपको जो वाक्य अच्छा लगे वो इस शब्द के अनुसार बना सकते हैं। जैसे अधीक्षक से मैंने बनाया है, राम वर्मा कई वर्षों तक गुजरात समाचार विभाग के अधीक्षक रहे। फिर दूसरा है प्रभारी। तो प्रभारी से हम वाक्य बनाएंगे, उसने रेडियो विभाग के प्रभारी का पद संभाला। फिर है आयकर, आयकर यानी टैक्स। तो आयकर छुपाना अपराध अपराध है या आयकर हमें छुपाना नहीं चाहिए, ऐसा वाक्य लिखेंगे। फिर है प्रशासन, तो इससे वाक्य लिखेंगे, हमने प्रशासन को सूचना दी, फिर भी प्रशासन ने कोई सक्रियता नहीं दिखाई। तो बच्चों, इस वीडियो में हम यहाँ तक की पढ़ाई करेंगे। अगले वीडियो में हम है वो प्रश्न चार सीखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।